Hello friends, welcome back to our channel Explainer Angel. Friends, आज मैं इस ड्रामे के पार्ट 17 का एक्सप्लेनेशन करने वाली हूँ, जिसमें हम देखेंगे किस तरह एक लड़की अपने प्यार को पाने के लिए 200 साल पीछे जाने की तैयारी करती है और वो लड़का 200 साल आगे आने की तैयारी करता है। फिर रास्ते में ही दोनों की मुलाकात हो जाती है। अब यह मुलाकात होती किस जगह है ये सब आपको वीडियो में ही पता चलेगा, इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें क्योंकि कहानी बहुत शानदार होने वाली है। तो चलिए बिना देर किए आपको लेकर चलते हैं एक्सप्लेनेशन की तरफ। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको ऐसी शानदार कहानियां टाइम से मिलती रहें। कहानी वहां से शुरू होती है जहां से पार्ट 16 का एंड हुआ था। हम देखते हैं ग्रैंड माँ जो कि किवा का गला पकड़कर हवा में उठाए होती हैं, कहती हैं कि कुछ बोल दे कि कैसे ऑन पास्ट में चली गई और तूने ऐसा क्या किया। जिस पर किवा कहती है कि मुझे सच में इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है कि ऑन कब क्यों कैसे वहां पर चली गई। ये सुनकर ग्रैंड माँ कहती हैं अगर ऐसा नहीं है तो क्यों तुम्हारे ग्रैंड पा हमसे छिप रहे हैं, तुम सारे ही लोग ऑन की टीम से मिले हुए हो, इसलिए मैं तुमको तो नहीं छोड़ूंगी और ना ही ऑन को, तुम सारे ही लोग मेरे हाथों से मारे जाओगे, लेकिन फिर भी तुम्हें मैं एक चांस दे रही हूँ। ये सुनने के बाद किवा को गुस्सा आ जाता है, लेकिन वो सबर का घूंट पीती है कि तभी शशि थे दादी को रोकता है कि अगर इसे मार डाला तब जेल में जाना पड़ेगा और आपको जेल की रोटी इस उम्र में खानी पड़ेगी, ये कोई अच्छी बात नहीं है। ये सब बात हो ही रही होती है कि तभी शशि थेप के पास ग्रैंड पा की कॉल आ जाती है। ये सुनकर ग्रैंड माँ किवा को जमीन पर पटक देती हैं। ये सब हो ही रहा होता है कि तभी हमें लुआंग को दिखाया जाता है जो कि मुआंग के रूम में जाता है उस टूटे हुए फूलों के हार को लेकर जो कि मेबुआ ने तोड़ा होता है। तब मुआंग मेबुआ की सारी करतूतें लुआंग को बता देता है। ये सुनकर लुआंग को काफी गुस्सा आ जाता है। अब वो ऑन के रूम में जाता है, जहाँ पर ऑन जब डोर ओपन करती है तब फौरन ही लुआंग पूछता है कि आज मेबुआ आई थी क्या, तुम्हारी क्या उससे बात हुई है। जिस पर ऑन कुछ खास बताती नहीं कि तभी लुआंग कहता है कि उसे फूलों के हार को दोबारा से बनाना होगा। लुआंग की इस बात को सुनकर ऑन फौरन ही इनकार कर देती है, कहती है कि मेबुआ ने उसे रोक रखा है और अगर उसे फूलों का हार चाहिए भी तो वो मेबुआ से बनवा ले। ये कहकर वो दरवाजे को बंद करने लगती है, लेकिन लुआंग कहता है कि वो अब मेबुआ से शादी नहीं करेगा और इसी सिलसिले में ऑन से उसे कुछ बात भी करनी है। हजार मिन्नतों मुरादों के बाद वो रूम के अंदर आ जाता है। तभी यहाँ पर मुआंग भी आ जाता है जो कि लुआंग को ऑन के रूम में जाता हुआ देखकर बाहर से दरवाजे को बंद कर लेता है। तो शायद एक दूसरे से प्यार में बची हुई बातें जो कम हुई थी उन्हें कंप्लीट कर सके, साथ ही फ्यूचर में जाने की तैयारी कर सके या फिर फ्यूचर में जाने से ऑन को रोक सके, क्योंकि दोनों ही एक दूसरे से बहुत ज्यादा प्यार करते थे। इस तरह ये दोनों ही एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते थे। अब यही बात जब लुआंग ऑन से कहता है कि वो रुक जाए या फिर उसे फ्यूचर में लेकर चली जाए, लेकिन ऑन उन दोनों ही बातों पर राजी नहीं होती। अब इसी उदासी में लुआंग वापस आने लगता है कि तभी उसे पता चलता है कि दरवाजे को बाहर से किसी ने बंद करके रखा है। ये सुनकर ऑन को शक होता है कि उसने पहले ही किसी से कह रखा होगा। इसी बात पर वो उसे गुस्सा करने लगती है। तभी लुआंग कहता है कि अगर तुम्हें ऐसा लग रहा है तब मैं खिड़की से जंप करके बाहर चला जाऊंगा। ये सुनकर ऑन उसे रोक लेती है, क्योंकि जंप करने से लुआंग के हाथ पैर भी टूट सकते थे। इस तरह ये दोनों ही साथ में होते हैं। इस बीच हजार वादे प्यार वाले इन दोनों ही करते हैं। जैसे कि लुआंग कहता है कि मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकूंगा और ऑन कहती है कि मैं सारी उम्र तुम्हें याद करूंगी, क्योंकि आज की रात ऑन की पास्ट में आखिरी रात होती है। मोहब्बत में दोनों बेपनाह होते हैं, लेकिन मजबूरियां दोनों को ही जुदा कर रही होती हैं। इन्हीं बातों में ऑन कब लुआंग के कंधे पर सर रखकर सो जाती है उसे खुद भी कुछ पता नहीं चलता, और लुआंग उसके मोहब्बत के टच का एहसास करते हुए कंधे को बिना हिलाए उसको सोता हुआ देख रहा होता है और सुबह हो जाती है। अब इन लोग बाहर आते हैं। इधर प्रेजेंट में ग्रैंडपा अपने किवा के पास आ जाते हैं। उनको देखकर किवा काफी डर जाती है क्योंकि ग्रैंड माँ ग्रैंडपा की वाट लगा देंगी, और ऐसा ही होता है। वो मार मार कर ग्रैंडपा से पूछती हैं कि किस तरह तुमने मंत्र पढ़ा कि ऑन पास्ट में चली गई, जिस पर वो कहते हैं कि ए बुढ़िया तू मुझे मार भी डालेगी तभी मैं इस सच को तुझसे नहीं शेयर करूंगा। ये सुनने के बाद ग्रैंड माँ उन पर जुल्म पर जुल्म करने लगती हैं और फिर बंदूक की नोक पर ग्रैंडपा से सच्चाई जानना चाहती हैं, जिस पर ग्रैंड माँ कहते हैं इवन तुम मुझे मार भी दो तभी मैं तुम्हें हकीकत नहीं बताऊंगा। ये सुनने के बाद शशि देव उसको मारने लगता है। ये देखकर किवा उसे रोक देती है, कहती है कि ग्रैंडपा मंत्र पढ़कर ही ऑन को बुला लेंगे। किवा की इस बात को सुनकर ग्रैंडमा शशि देव को रोक देती हैं कि उसे मत मारो और उन दोनों को ही अब बेहोश कर देती हैं। जिसके बाद ग्रैंडमा कहती हैं कि अब तो ऑन आ ही जाएगी। अब हमें पास्ट का सीन दिखाया जाता है जहां पर सुबह हो गई होती है। ऑन बोट में होती है, लेकिन उसके हाथ अचानक से गायब होने लगते हैं। ये देखकर ऑन के साथ लुआंग भी काफी डर जाता है कि उसके साथ ऐसा क्या हो रहा है, क्योंकि प्रोफेसर मंत्र पढ़ रहे होते हैं इसीलिए ऑन के साथ ऐसा हो रहा होता है। लेकिन जरा ही देर बाद वो ठीक हो जाती है। अब वो पल आ जाता है जब ऑन अपने सारे लोगों से अलविदा बोलकर यहाँ से जाने लगती है। तभी यहाँ पर मेबुआ भी आ जाती है ऑन को विदाई देने के लिए।
ऑन के गले लगकर बोलती है कि इस बार तुम चले जाना या फिर पानी में डूबकर मर जाना, लेकिन दोबारा यहाँ पर कतई नहीं आना। उसके इस बात को सुनकर ऑन चुप हो जाती है। अभी लोग बोट में बैठकर वहाँ पर जाने लगते हैं। वहाँ पहुंचकर ऑन लुआंग से कहती है कि वो मंत्र को नहीं पढ़े क्योंकि वो जाना ही नहीं चाहती। ये सुनकर लुआंग उसको गले लगा लेता है, लेकिन तभी ऑन गायब होने लगती है। उसको गायब होता देख लुआंग का दिल निकलने लगता है। वो कसकर उसे पकड़े होता है, लेकिन ऑन को रोकने का कोई भी तरीका लुआंग के पास में नहीं होता और उसे वो रोक भी नहीं पाता। तभी लुआंग की बाहों से ऑन एकदम से गायब होकर प्रेजेंट में पहुंच जाती है। ये देखकर लुआंग रोता ही रह जाता है। अब प्रेजेंट में पहुंचकर ऑन खुद को टॉस फूल के पास देखती है। तभी ग्रैंड माँ उस पर फायर करने लगती हैं। ये देखकर कि वह ग्रैंड माँ पर फायर कर देती है। इस तरह वो एक बार फिर से उल्लू बन जाती हैं और टॉस फूल ऑन को लेकर प्रोफेसर के पास चले आते हैं, जहां पर प्रोफेसर बहुत ही खुश होते हैं। टॉस फूल और ऑन गले मिलते हैं। उसके बाद टॉसफुल क्रीम यानी कि ऑन को उसके माँ के पास ले जाता है, जहाँ पर वो अपनी माँ से बताती है कि वो बिल्कुल ही अच्छी है, बस वो पास्ट में चली गई थी और वहाँ पर एक लड़के से उसे प्यार भी हो गया था। ये सुनकर क्रीम की माँ कहती है कि वो पास्ट में जाकर उसे फिर से ले आए, जिस पर क्रीम कहती है कि ऐसा करना इम्पॉसिबल है। पास्ट में लुआंग भी उसको याद करके पागल हो रहा होता है। खैर तभी दिखाया जाता है कि लुआंग के बंदे पिथेप के ब्लैक बिजनेस में फंसे हुए लोगों को पकड़ लेते हैं। यही चीज लुआंग पिथेप से पूछने के लिए उसके घर आता है, क्योंकि पिथेप ने लुआंग के भाई और फादर को भी एक नशे का जहर देकर मार दिया था और उसी नशे का स्मगलर भी था। पिथेप का इतना सारा क्लू पाने के बाद लुआंग कहाँ शांत रह सकता था। अब वो फौरन ही पिथेप के पास आता है और उससे कहता है कि आज तो मैं तुम्हें मार ही डालूंगा, जिस पर पिथेप कहता है कि जो कुछ भी करना, लेकिन ये सोच कर करना कि मैं तुम्हारी बहन का हस्बैंड हूँ। ये सुनकर लुआंग कहता है कि गलत को गलत कहेंगे, चाहे वो जिस रिश्ते में हो, इससे मुझे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। ये सुनने के बाद पिथेप मुआंग को तलवार मारकर यहाँ से भाग जाता है। अब ये यहाँ से भागकर पिजुन के पास जाता है, जहाँ पर उसे मारने लगता है और कहता है कि वो अपने भाई को रोक ले, जिस पर पिजुन भी यही कह देती है कि वो उसके भाई और फादर का कातिल है। ये सुनते ही पिथेप उसकी जान ही लेने लगता है, लेकिन तभी यहाँ पर लुआंग आ जाता है जो कि पिथेप को तलवार से मारने लगता है, लेकिन पीजुन उसे रोक लेती है। तभी यहाँ पर मेबुआ और उसके फादर भी आ जाते हैं, जिससे लुआंग ये सारी बातें बताता है। साथ ही ये भी कहता है कि वो मेबुआ से अब शादी नहीं करेगा।
ये सुनने के बाद मेबुआ रोने लगती है, कहती है जो कुछ भी मसला है वो उसके फादर का है, इसमें मेबुआ तो बेगुनाह है, फिर उसके साथ ऐसा क्यों किया जा रहा है। लेकिन लुआंग किसी की कोई भी बात को नहीं सुनता, जाते जाते अपनी बहन को अपने साथ ले जाने की कोशिश करता है, लेकिन पीजुन जाने से इनकार कर देती है, जिसके बाद लुआंग मुआंग के साथ फौरन यहाँ से चला जाता है। हालांकि लुआंग को इस बात का काफी दर्द होता है कि उसकी बहन भी उसकी बातों को ना समझ सकी और पिथेप का साथ देने के लिए वहाँ पर रुक भी गई। खैर मुआंग उसे समझाता है कि तभी पिथेप को चंपा हाउस का एक फूल मिलता है, जिसके जरिए ही नरुमित मंत्र का यूज करके वो प्रेजेंट में जा सकता है, तो ऐसे शुभ मुहूर्त में वो देर कैसे कर सकता है। अब फौरन ही फूल को लेकर मुआंग और मुआंग के गुरु को लेकर बोर्ड के पास पहुंच जाता है और मंत्र पढ़ना शुरू कर देता है। इधर क्रीम को ग्रैंड माँ एक बार फिर से घेर लेती हैं और उसे मारने जा ही रही होती हैं कि तभी ऑन उन्हें पहचान जाती है कि ये मेबुआ है। अब बूढ़ी मेबुआ और यंग क्रीम में फाइट होने लगती है। ये देखकर प्रोफेसर मंत्र पढ़ने लगते हैं, जिससे कि उस पर कोई भी गोलियां असर नहीं करती। तभी टॉस भी यहाँ पर आ जाता है और वो ऑन को जादुई बोर्ड दे देता है, जिसके बाद ऑन फौरन ही पास्ट में चली जाती है, क्योंकि दोनों ही दुनिया में एक साथ मंत्र पढ़े जा रहे होते हैं। उधर लुआंग पढ़ रहा होता है और इधर प्रोफेसर पढ़ रहे होते हैं। इस तरह प्रेजेंट से पास्ट में और पास्ट से प्रेजेंट में आना काफी आसान होता है। उधर लुआंग भी प्रेजेंट में आने ही वाला होता है, लेकिन ऑन को देखकर वो काफी खुश हो जाता है और उसे गले लगा लेता है। इधर प्रेजेंट में बूढ़ी मेबुआ जब ऑन को फिर से गायब देखती है तो वो पागल सी हो जाती है और सारा इल्जाम टॉस पर लगाने लगती है और गुस्से में उसे गोली भी मारने लगती है, लेकिन सी उसे रोक लेती है क्योंकि सी टॉस से प्यार करती थी। इस तरह इस नोक-झोंक में ग्रैंड माँ यानी कि उस बूढ़ी मेबुआ को गन लग जाती है। इसी चक्कर में वो बूढ़ी मेबुआ मर जाती है, जिसके बाद यहाँ पर पुलिस आ जाती है, सारे लोगों को अपने साथ जेल लेकर चली जाती है। उधर पास्ट में ऑन को पाकर सारे ही लोग बड़े खुश होते हैं। लुआंग की माँ भी बहुत ही खुश होती हैं। इसी खुशी में वो अपने सोने की अंगूठी और बहुत सारे जेवर उसको दे देती हैं, क्योंकि अब वो भी ऑन को अपनी बहू बनाना चाहती थी। इसी तरह ऑन उस अंगूठी को लुआंग से पहनती है, जो कि बड़े ही अच्छे अंदाज में घुटने पर बैठकर उसको पहनाता है। इस तरह ये लोग हंसी खुशी वक्त गुजार रहे होते हैं। उधर मेबुआ को ये बात पता चलती है कि ऑन फिर से आ गई है। ये न्यूज उसके जिंदगी में किसी तबाही से कम नहीं होती। तभी लुआंग की माँ उसके घर पहुंचकर ये बता देती है कि लुआंग की शादी अब मेबुआ से वो नहीं करेंगी, क्योंकि उनकी फैमिली ने लुआंग के फादर को और लुआंग के भाई को मार दिया। इस तरह इस कातिल घराने से वो बेटी को नहीं ले जाएंगी। अब लुआंग की माँ की ये बात सुनकर मेबुआ तो रोने ही लगती है कि उसकी फैमिली की वजह से उसकी शादी नहीं हो पाई है।
लेकिन लुआंग की माँ ये कहकर वहाँ से आने लगती हैं। उनको आता हुआ पीजुन देख रही होती है और उनकी कही सारी बातों को सुन रही होती है। अब उनके जाने के बाद वो पिथेब के पास जाती है कुछ बात करने के लिए, लेकिन पिथेब किसी और लेडी के साथ रूम में होता है। अब जब पीजुन को रूम में देखता है तब उसे गुस्सा आ जाता है और उसे भगा देता है, जिसमें वो प्रेग्नेंट पीजुन गिर जाती है और वो दर्द में तड़प रही होती है। तभी मेबुआ की बहन को हमें दिखाया जाता है जो कि ब्लैक मैजिक वाले तांत्रिक के पास जाती है और उसको अपने साथ बुलाकर लाती है, जिसके बाद वो तांत्रिक मेबुआ को कुछ जादू देता है और कहता है कि इससे ऑन मर जाएगी या फिर लुआंग उसे प्यार करना बंद कर देगा। उसके इस जादू को पाकर मेबुआ एक प्लान के तहत ऑन को नदी के पास बुलाती है, जहां पर चोरकी और ऑन जाते हैं। लुआंग घर में नहीं होता, इसलिए किसी को ये बातें मालूम नहीं होती। इस तरह वहां जाकर मेबुआ ऑन की बोट को देखकर खुद पानी में गिर जाती है और डूबने का नाटक करने लगती है और अपनी बहन को और बोट वाले को नदी से दूर जाने के लिए कहती है। अब ऑन जब मेबुआ को पानी में डूबते हुए देखती है तब उसकी हेल्प करने के लिए आती है और उसे बचा लेती है। लेकिन बोट में आते ही मेबुआ अपनी जादू वाली बोतल को खोल देती है, जिस वजह से ऑन बेहोश हो जाती है। फिर वही बोतल के पानी को बोट में छिड़क देती है, जिस वजह से आग भी लग जाती है। इस तरह मेबुआ और बाकी लोग जम करके पानी से भाग निकलते हैं और चोर की ऑन बोट में रह जाते हैं क्योंकि इन लोग बेहोश होती हैं। तभी अपने पावर का यूज करके मुआंग के गुरु को ये बात पता चल जाती है कि ऑन मुश्किल में है। तब वो अपने व्हाइट जादू को बोट में भेज देते हैं। उधर ब्लैक मैजिक वाला जादूगर भी अपने ब्लैक जादू को बोट में भेज देता है, लेकिन ब्लैक जादू से व्हाइट जादू जीत जाता है, जिस वजह से बोट में बारिश होने लगती है और सारी आग बुझ जाती है। अब चोरकी और ऑन को भी होश आ जाता है, जिसके बाद इन लोग देखते हैं कि बोट डूबने वाली है। ये देखकर इन लोग पानी में जंप करते हैं, लेकिन चोरकी और ऑन में पावर खत्म हो जाती है, जिस वजह से ये लोग पानी में डूबने लगते हैं और चोरकी तो डूबते डूबते पानी के अंदर और अंदर जाती ही चली जा रही थी। तभी लुआंग बोट लेकर यहाँ पर आ जाता है, क्योंकि उसकी माँ ने ये बात कह दी थी कि दोनों ही लड़कियाँ तीन घंटे से गायब हैं। अब लुआंग ऑन को बचा लेता है, लेकिन मुआंग और बाकी मेड चोरकी की तलाश कर रहे होते हैं और चोरकी पानी के अंदर और अंदर जाती चली जा रही थी और यहीं पर इस पार्ट का एंड हो जाता है। अब अगले पार्ट में हमें इसके आगे की कहानी का पता चलेगा, जो कि जल्द ही हमारे इसी चैनल पर अपलोड किया जाएगा। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें, जिससे कि आपको ऐसी शानदार कहानियां टाइम से मिलती रहें। फ्रेंड्स, ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।